जेएनयू से mca करने का कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस आज की इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले हम दिल्ली यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी का भी mca कवर कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो इस प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख सकते हैं, जो कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी स्टार्ट करते हैं हमारा jnu mca का कंप्लीट वीडियो। और इस वीडियो के बाद आप लोगों को अच्छा खासा आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से यहाँ पे एडमिशन होता है, क्या यहाँ से mca करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि यार हमने निमसेट का एग्जाम दिया, वहाँ पे हमारा एनआईटी में एडमिशन नहीं हुआ, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को साइमल्टेनियसली cuet pg के स्कोर के बेसिस पे जेएनयू में एडमिशन मिल जाएगा, लेकिन वो कंफ्यूज रहेंगे कि मैं यहाँ पे एडमिशन लूँ ना लूँ। तो मैं ये बोलूँगा कि भाई किसी भी नॉर्मल एनआईटी से, यानी कि भाई बहुत सारे ऐसे एनआईटी है जहाँ पे स्टूडेंट्स की आज की डेट में placements भी नहीं हो रही है, वहाँ से तो काफ़ी बेहतर है आपको अगर जेएनयू में एडमिशन मिलता है, एक साल वेस्ट ना करें अपना। और अभी यहाँ पे आप लोगों को जो mca वो दो साल का कर दिया गया है, तो आप लोगों का एक साल का mca ड्रॉप लेके तीन साल का mca करना है या फिर कहीं से भी इधर उधर से करना है, तो फिर आप लोगों का टाइम ही वेस्ट होना है। तो इससे बढ़िया ये है कि भाई जेएनयू से अपना दो साल का mca करके अपना बढ़िया आप लोगों को placements भी मिल सकती है। तो जेएनयू के mca के बारे में बात कर लेते हैं कि दो साल का यहाँ पे आप लोगों को mca प्रोग्राम देखने को मिलता है। cuet pg के स्कोर के बेसिस पे यहाँ पे आपको एडमिशन मिलने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे eligibility criteria की, क्योंकि अगर eligibility criteria ही फुलफिल नहीं होता तो आगे वीडियो देखने का कोई पॉइंट नहीं बनता है। तो सबसे पहले आपके पास बैचलर्स डिग्री कंप्यूटर साइंस और इंजीनियरिंग की है तो आपके पास होने चाहिए मिनिमम 55% मार्क्स, या फिर बैचलर्स डिग्री आपके पास साइंस कॉमर्स आर्ट्स की और आपके पास प्लस टू लेवल पे मैथमेटिक्स रही है तो भी आप एलिजिबल हो जेएनयू में mca के लिए एडमिशन अप्लाई करने के लिए। लेकिन आपके पास यहाँ पे भी 55% आपकी जो है ग्रेजुएशन के अंदर होनी चाहिए। तो ये इनका बेसिक eligibility criteria है जो आपको फुलफिल करना ही होगा। अगर आपके पास ये है तो आगे का वीडियो आप लोगों के लिए काम का होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके रोड मैप के बारे में कि एडमिशन प्रोसेस किस तरीके से स्टार्ट होता है। सबसे पहले you have to do registration on CUET PG website. तो cuet PG की वेबसाइट पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। वहाँ पे आप लोगों का इनका एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। उस एंट्रेंस एग्जाम में आप लोगों से जो कोर्स कोड पूछा जाता है सिलेबस का, वो होता है S C Q P zero nine, जिसके बारे में भी हम आगे बात करने वाले हैं, क्योंकि cuet pg के अंदर में आपके पास बहुत सारे जो है यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई करने का ऑप्शन आएगा और जितनी भी मेजरली यूनिवर्सिटीज़ है वो S C Q P zero nine का ही स्कोर एक्सेप्ट कर रही है, लाइक जैसे कि जेएनयू कर रही है। जैसे आपने cuet pg का एग्जाम दिया, एंट्रेंस एग्जाम का आपका हो जाएगा cuet pg का, देन उसके बाद आपको cuet pg के रिजल्ट का वेट करना है। रिजल्ट आने के बाद आप लोगों को जेएनयू की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पे इनके पीजी पोर्टल पर जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। मैं आपको पीजी पोर्टल का जो है लिंक भी दिखा देता हूँ कहाँ से आप लोगों को देखने को मिलता है। तो यही है जेएनयू की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे आपको एडमिशंस पे क्लिक करना होगा। एडमिशंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जैसे ही दिखता है कि भैया पीजी के Application फॉर्म ओपन हो गए हैं, तो आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। 2025 के Application फॉर्म जैसे ही आएंगे मैं आप लोगों को अपडेट जरूर प्रोवाइड करूंगा इसका, ठीक है। जैसे ही आप लोगों ने अपने पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करा, रजिस्ट्रेशन पोर्टल करने के बाद आपके डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पे अपलोड करना है आपको। देन आपका cuet pg के स्कोर के बेसिस पर अगर आपका एडमिशन हो जाए तो आपकी प्रॉपर वेरिफिकेशन होगी। देन आपको अपनी फीस पेमेंट करनी है और फीस मात्र आठ सौ रुपये आप लोगों की जो है लगने वाली है mca कोर्स कंप्लीट करने के लिए। इससे सस्ता मेरे ख्याल से, इससे किफ़ायती, इससे बढ़िया mca कोर्स आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। एक तरीके से आपकी एजुकेशन फ्री ही यहाँ पे देखने को लग रही है, ठीक है। तो बाकी थोड़ा जेएनयू के बारे में बात कर लेते हैं।
एनआईआरएफ रैंकिंग के अंदर यूनिवर्सिटी लास्ट फाइव ईयर से सेकंड नंबर पे स्टैंड कर रही है। एनआईआरएफ रैंकिंग के बेसिस पे हम काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग देखते हैं, जिसमें जामिया के बारे में हमने बात करी थी तो थर्ड नंबर पर जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी आ रही थी, फोर्थ नंबर पर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली आ रही थी, सेकंड नंबर पे जो है जेएनयू स्टैंड कर रहा है लास्ट फाइव ईयर से। और यहाँ से अगर आप देखते हैं कि भैया आप इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं, फैसिलिटीज़ के बारे में बात करें तो लाइब्रेरी आप लोगों को यहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर मिल जाती है, अकोमोडेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं है, और साथ में यहाँ पे जो इनका मेस है, खाने का सब कुछ बहुत ही बढ़िया है। बहुत सारी सोसाइटीज़ यहाँ पे जो आप लोगों को देखने को मिल जाती है। ड्यूरेशन के बारे में बात कर लेते हैं तो दो साल का आपका mca का कोर्स होने वाला है। टोटल नंबर ऑफ सीट्स के बारे में बात करें तो सीट्स का जो एक फैक्टर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। Only 58 Seats are there और एप्लीकेशंस आती है भाई बहुत सारी यहाँ पे, लगभग लगभग दस हज़ार से भी ज़्यादा एप्लीकेशंस आती है जेएनयू में mca के लिए हर साल, जिसमें से कुछ ही स्टूडेंट को कह सकते हैं पॉइंट टू फाइव परसेंट को ही एडमिशन मिल पाता है, जेएनयू में पढ़ने का मौका मिल पाता है। Fee Structure के बारे में थोड़ा सा अच्छे से समझ लेते हैं हम यहाँ पे। तो ट्यूशन फीस के बारे में बात करें तो दो सौ सोलह रुपये आप लोगों की फीस लग रही है एनुअली। स्पोर्ट्स फी है सोलह रुपये एंड लिटरल कल्चरल फीस है सोलह रुपये, तो टोटल मिला के आप लोगों का जो है चार सौ रुपये पर ईयर का जो है mca पड़ जाता है। टोटल दो साल का मिला के आठ सौ रुपये, और कहीं कहीं पे आपको बारह सौ रुपये सुनने को मिल रहा होगा क्योंकि पहले यहाँ पे तीन साल का mca कोर्स हो रहा था। अब बात कर लेते हैं S C Q P zero nine के बारे में, जो कि आप लोगों का एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है जेएनयू में एडमिशन लेने के लिए। अभी तक हमने समझ लिया eligibility criteria, एडमिशन का प्रोसेस, और साथ में हमने समझ लिया कि भैया यहाँ पे आप लोगों का Fee Structure तो बहुत ही नॉमिनल लग रहा है, लेकिन जो एंट्रेंस एग्जाम आप लोगों को देना है वो कैसे देना है उसके बारे में भी थोड़ी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों का जो एग्जामिनेशन पैटर्न है S C Q P zero nine यानी कि जेएनयू के लिए जो फॉलो होने वाला है, सेम आप लोगों को डीयू के लिए भी यही फॉलो होने वाला है। तो आप लोगों को पचहत्तर क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाएंगे, हर एक करेक्ट आंसर पर प्लस फोर मिलने वाले हैं, माइनस वन का जो है डिडक्शन होगा। एक सौ पाँच आप लोगों का जो है टोटल एग्जामिनेशन की जो है ड्यूरेशन होने वाली है। बाइलिंगुअल एग्जाम होगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आप लोग जो अपना ये एग्जाम दे सकते हैं। इसके स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, और स्ट्रक्चर के बारे में समझाने से पहले मैं आप लोगों को इनकी वेबसाइट एक बार जरूर जरूर दिखाना चाहूँगा, जहाँ पे आप लोगों को सारी डिटेल्स देखने को मिलेगी। ये CUET PG 2024 का पोर्टल है, सेम आप लोगों को 2025 का भी पोर्टल मिलेगा। एंड ऑफ दिसंबर में इसके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज हो जाएंगे, आपको यहाँ से साइन इन करना, रजिस्ट्रेशन करना है। प्रॉपर डिटेल वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, कैसे आप यहाँ पे mca के लिए अप्लाई करेंगे। ए टू जेड डिटेल्स आप लोगों को मिलती रहेगी, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो ये है आप लोगों की वेबसाइट जहां से आप लोगों की mca की जर्नी जो है स्टार्ट होने वाली है। तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा यूनिवर्सिटीज, यूनिवर्सिटी में आप यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा Jawaharlal Nehru university, और यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो इनके बहुत सारे कोर्सेज हैं। S C Q P zero nine आपको कोर्स सेलेक्ट करना है, इसलिए मैंने आपको पहले बता दिया कि S C Q P zero nine के बारे में क्यों समझ रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग इसके एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो हमारे साथ जुड़ के बहुत ही अच्छे से इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। हम CUET PG के साथ साथ में आप लोगों को जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी की भी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करा रहे हैं। निमसेट के भी हम बहुत सारे कॉन्सेप्ट और निमसेट की एक अच्छी प्रिपरेशन आप लोगों को यहाँ पे इस कोर्स में देखने को मिल जाएगी। साथ में आईपी यूनिवर्सिटी का mca CET के एंट्रेंस एग्जाम की भी प्रिपरेशन आपको इस कोर्स में देखने को मिल जाएगी। तो बहुत ही इंफॉर्मेटिव ये कोर्स आप लोगों के लिए होने वाला है, बहुत ही यूजफुल कोर्स होने वाला है।
आप लोग इसमें हमारे साथ जुड़ सकते हैं। mca में हर साल हमारे साथ काफ़ी सारे स्टूडेंट जुड़ के अपना जो है एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करते हैं। तो आप लोग भी हमारे साथ जुड़िए और अपने एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी को बनाइए बेहतर, जिसमें लाइव क्लासेस के थ्रू आप लोगों की प्रिपरेशन करा रहे हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक दे दिया जिसके थ्रू आप लोग हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप Higher Education की Application डाउनलोड करते हैं, Application डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को हमारे काउंसलर्स कनेक्ट कर लेते हैं चैट सपोर्ट के थ्रू, और वहाँ पे आप लोगों के जितने भी डाउट्स है, क्वेरीज है, सबको क्लियर करा जाता है। आप लोगों की एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन प्रॉपर हेल्प करी जाती है, टीचर्स के साथ कनेक्ट करवाया जाता है, जिससे आप लोगों का एक मोमेंटम बना रहता है और आप लोगों को एक अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है प्रिपरेशन करने के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए डाउनलोड करिए Higher Education की Application, ताकि आप लोगों को जो है mca का एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करना बहुत ही आसान हो जाए। तो आप लोगों को ये Application डाउनलोड कर लेना, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और S C Q P zero nine को अच्छे से समझ लेते हैं। तो इसके अंदर बेसिकली आपसे तीन सेक्शन पूछे जाते हैं, thinking and decision making, mathematics and computer. ये तीन सेक्शन आप लोगों के S C Q P zero nine के अंदर पूछे जाएंगे, जिसमें से स्टूडेंट्स को जो सबसे ज़्यादा परेशान करने वाला सेक्शन होता है वो होता है थिंकिंग एंड डिसीजन मेकिंग है, क्योंकि ये रीजनिंग वाला पार्ट हो गया। मैथमेटिक्स बहुत सारे स्टूडेंट्स का फंडामेंटल्स क्लियर होते हैं, कंप्यूटर आप ऑलरेडी अगर बीएससी कर रहे हो कंप्यूटर साइंस के अंदर, या फिर आप कोडिंग की आपको नॉलेज है, आपने बीसीए कर रही है, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। लेकिन, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको दिक्कत बिल्कुल ही नहीं आएगी। 75 क्वेश्चंस होने का मतलब ये नहीं है कि बहुत ही ईजी एग्जाम आने वाला है। यहाँ पे जो सिलेबस है वो बहुत ही ज़्यादा वास्ट है, यहाँ पे आपको इस बात को समझना जरूरी है। थिंकिंग एंड डिसीजन मेकिंग के बारे में बात करें तो creative thinking, unfamiliar relationship, verbal reasoning, geometrical designing and identification, selection and related letters, words, number, figures and odd thing out, ये सारे के सारे जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, सिलोजिज्म हो गया जैसे कि, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है रीजनिंग का। और इनके अंदर आप लोगों को ऐसे टॉपिक्स देखने को मिल रहे होंगे, हर एक चीज़ में आपको कॉमा देखने को मिल रहा होगा। ये स्लैश का मतलब क्या है, ये अपने आप में एक टॉपिक है जो आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। फिगर्स हो चाहे नंबर्स हो चाहे वर्ड्स हो, जो नंबर सीरीज हो गया, एनालॉजी हो गया, ये सारी चीज़ें आप लोगों को कवर करनी पड़ेगी। तो रीजनिंग का सेक्शन ही अपने आप में काफ़ी बड़ा है। इसके बाद मैथमेटिक्स के बारे में बात कर लेते हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए खास तौर पर जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स बहुत अच्छे से पढ़ी है, उनको यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स ज़्यादा देखने को मिल रही है। कैलकुलस हो गया, लिमिट्स, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, ये सारी चीज़ आप लोगों को यहाँ पे पढ़नी है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो गया, ठीक है, ये तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो है थ्री डी आपने पढ़ा ही होगा, थ्री डायमेंशनल जो होता है हमारा coordinate geometry, algebra, probability, statistics and set theory आप लोगों से यहाँ पे जो है पूछी जाती है। अब काफी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने अपने ग्रेजुएशन के अंदर डिस्क्रीट मैथमेटिक्स पढ़ी होगी, उन स्टूडेंट्स को भी यहाँ पे ध्यान देना है कि ये जो मैथ्स आ रही है वो आप लोगों की क्लास ट्वेल्थ लेवल वाली मैथ्स आ रही है, ठीक है, तो आपको इनको भी एक बार टॉपिक्स को अच्छे से रिवाइज जरूर करना पड़ेगा। तो मैं ये बोलूंगा कि अगर आपने मैथ्स पहले पढ़ी है या नहीं पढ़ी है, आप लोगों को सारी चीज़ें एक बार दोबारा से बेसिक से जरूर याद कर लेनी चाहिए, रिवाइज कर लेनी चाहिए और इनके ऊपर अच्छे से आपको प्रैक्टिस करनी है। अब बात कर लेते हैं कंप्यूटर वाले सेक्शन के बारे में, जिसके अंदर आप लोगों को तीन जो है टॉपिक्स देखने को मिल रहे होंगे यहाँ पे, operating system, data structure and digital fundamentals. अब लास्ट ईयर क्या हुआ था, लास्ट ईयर जब CUET PG का Application फॉर्म आया तो S C Q P zero nine के अंदर उन्होंने मोस्टली मैथमेटिक्स के साथ में मैथमेटिक्स के टॉपिक्स को कम कर दिया था एंड टॉपिक्स कम करने के बाद उन्होंने ज़्यादा जो सेक्शन है वो कंप्यूटर के अंदर डेटा स्ट्रक्चर का बढ़ा दिया था। लेकिन स्टूडेंट्स ने कंप्लेन करी कि भैया डेटा स्ट्रक्चर हर स्टूडेंट ने अच्छे से नहीं पढ़ा होता और आपका जो S Q P zero nine है मोर ओवर लग रहा है कि भैया सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर वाले स्टूडेंट्स के लिए ही है, जो नॉन कंप्यूटर बैकग्राउंड से जा रहा है, मैथमेटिक्स के साथ जा रहा है, वो टेक्निकल बैकग्राउंड में स्विच करने की सोच रहा है, तो उसके लिए तो एग्जाम आपने बहुत डिफिकल्ट बना दिया है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि सिलेबस को दोबारा से अपडेट करा गया, जिसके अंदर सारे के सारे टॉपिक्स को दोबारा से बैलेंस करके डाला गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे कंप्यूटर्स के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर कुछ टर्म्स होते हैं, जैसे कि थ्रेड्स हो गया, inter process communication, concurrency, synchronization, deadlock handling हो गया, memory management, virtual memory, file system, DOS and Unix Windows में आप लोगों से क्वेश्चन आंसर जो है पूछे जाने वाले हैं। डेटा स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको arrays, sparse matrix, stacks, queues, priority queues, तो डेटा स्ट्रक्चर के अंदर जो टॉपिक्स आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं इनके ऊपर हमने बहुत ही डिटेलिंग के अंदर सारे के सारे टॉपिक्स के ऊपर डिटेल लेक्चर जो अपने Application पर डाले हैं, जो कि आप लोगों को काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। बहुत जगह आपने देखा होगा कि एमसी के एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कराते हैं, लेकिन उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको मैथमेटिक्स का जो है सेक्शन देखने को मिलता है आपको, या फिर उसके अंदर प्रिपरेशन के नाम पे मैथमेटिक्स ही पढ़ा देंगे सारी की सारी। लेकिन हमने सारी चीज़ों को बैलेंस करा है आप लोगों के लिए। कंप्यूटर्स के लिए हमने हर एक टॉपिक को अच्छे से डिटेलिंग के अंदर साथ रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए अपलोड करा है। साथ में आपकी डाउट क्लासेस भी इसके अंदर हम जो है आप लोगों को करवा के देते हैं। एडिशनल फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो data types, number system, complements, fixed floating points representation, error detection, codes, computer arithmetics, subtraction, multiplication, division, ये नंबर सिस्टम का ही पार्ट है बेसिकली। जितना भी आप देख रहे हैं addition, subtraction, logic gates, Boolean algebra, ये आप लोगों ने बेसिकली अपनी क्लास ट्वेल्थ के अंदर जो है आईपी जब ली होगी, इन्फॉर्मेशन प्रैक्टिस या फिर कंप्यूटर साइंस पढ़ा होगा, तो वहाँ पे भी सारे टॉपिक्स आप लोगों ने पढ़े होंगे। नंबर कन्वर्जन बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको ये भी एज अ मैथ्स ही देखना पड़ेगा, इसके अंदर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों को क्वेश्चन आंसर जो दिए जाएंगे वो सारे के सारे न्यूमेरिकल फॉर्म के अंदर होंगी। बाकी लॉजिक गेट्स, बूलियन अलजेब्रा, ये सारी चीज़ें कॉन्सेप्चुअल एक बार आपको आ गई तो उसके बाद इनको रट्टाफिकेशन की जरूरत नहीं होती, जिसमें आप लोगों को मेमोराइज करना ज़्यादा, फुल फॉर्म्स के बारे में पढ़ना है या फिर कह सकते हैं कि प्रोसेस के बारे में अच्छे से लिखना है, वो है आप लोगों का ऑपरेटिंग सिस्टम्स। क्वेश्चन ऐसे आप लोगों के मल्टीपल चॉइस टाइप आएंगे, ठीक है, लेकिन ये थ्योरी बहुत ज़्यादा भरा हुआ है इसके अंदर, तो ये चीज़ें जो है आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेनी है। ये सेक्शन अगर आपने अच्छे से कवर कर लिए तो आप लोगों को CUET PG के थ्रू जेएनयू में तो आराम से एडमिशन मिल ही जाएगा, साथ में आप और भी मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए एलिजिबल रहेंगे। अगर आपने अच्छे से मेहनत कर ली then you will be the chooser, और अगर आपने अच्छे से मेहनत नहीं करी तो आप ये डिलेमा में रहोगे कि मेरा इसी यूनिवर्सिटी में नाम आएगा नहीं आएगा, मैं बीएचयू में तो होगा नहीं होगा, जेएनयू में होगा नहीं होगा, या फिर डीयू में होगा नहीं होगा, आप इसी चीज़ में फंसे रह जाओगे। लेकिन अगर आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है, आपने अच्छे से तैयारी करी है, तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आने वाली। फाइन, तो ये है जेएनयू के एडमिशन प्रोसेस की डिटेल। बाकी बात कर लेते हैं कुछ placements के बारे में। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो placements ढूंढते हैं जेएनयू के बारे में, तो नेट पे आप लोगों को अलग अलग चीज़ देखने को मिलेगी और इनके जो वेबसाइट है उनमें कहीं पे भी प्लेसमेंट का स्टेट्स प्रॉपरली जेएनयू नहीं डालता। यहाँ पे दो प्लेसमेंट सेल होते हैं बेसिकली, एक प्लेसमेंट सेल जिसमें टीचर्स का कुछ लेना देना नहीं है, जिसके अंदर स्टूडेंट्स ही सारी कंपनीज को इन्वाइट करते हैं। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से बात करी तो पता चला है कि भैया यहाँ पे स्टूडेंट्स को placements के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, और ऐसा नहीं है कि प्लेसमेंट नहीं मिलती, प्लेसमेंट हो जाता है।
इन कैंपस और ऑफ कैंपस के बारे में बात करें तो ऑफ कैंपस आपके पास भैया पूरी अपॉर्चुनिटी है, कहीं पे भी, ठीक है, देखा जाए तो बहुत अच्छी अच्छी जगह पे आप खुद से भी अप्लाई कर सकते हैं। इन कैंपस placements के बारे में अगर जब हम बात करेंगे तो बहुत ही नामी गिरामी कंपनीज के नाम आप लोगों को यहाँ पे देखने को इन कैंपस नहीं मिलेंगे, क्योंकि स्टूडेंट खुद से ही अप्रोच करके कंपनीज को बुलाते हैं। एंड पैकेजेस के बारे में बात करें तो फोर्टीन लाख पर एनम तक का हाईएस्ट सैलरी पैकेज स्टूडेंट्स को यहाँ पे मिला है। एट लाख, सेवन लाख, सिक्स लाख इतना एवरेज सैलरी पैकेज स्टूडेंट्स को मिल जाता है, जो कि एक कह सकते हैं कि इनिशियली लेवल पे काफ़ी अच्छा सैलरी पैकेज है। और आज की डेट में भैया एनआईटीज़ के अंदर भी इतने हाई सैलरी पैकेज जो है आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप ड्रॉप लेने का सोच रहे हो निमसेट के बाद, या फिर आप सोच रहे हो कि मैं इसके अंदर एडमिशन लूँ ना लूँ, तो देखिए आज की डेट में सब कुछ आपके स्किल्स पर डिपेंड करता है। आपको कोडिंग की अच्छी लैंग्वेज है, आपके स्किल्स इंप्रूव्ड है, सिर्फ डिग्री करने से काम नहीं चलेगा, आप मेहनत कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप लोगों को हाईएस्ट सैलरी पैकेज में आपका भी नाम आ सकता है। बाकी seven to eight lakh average salary package आप मान के चलिए कि आपको मिल सकता है। और लीस्ट के बारे में बात करते हो थ्री टू फोर लाख जो है लीस्ट कैटेगरी में भी जो है स्टूडेंट को सैलरी पैकेज मिल ही जाता है। तो ये है जेएनयू का admission process about the MCA. अगर आप लोगों के माइंड में कोई भी डाउट है, क्वेरी है, तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.